Hello everyone, myself Dr. Sanskriti, physiotherapist. आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे कि जनरली paralysis की recovery में ऐसी कौन सी टू बेस्ट therapies हैं जो paralysis recovery में हेल्प करती हैं, सपोर्ट करती हैं और हमें इससे recovery बहुत जल्दी देखने को मिलती है। मेडिकेशंस हम सब लेते हैं, एक्सरसाइजेस हम सब करते हैं, वॉक हम सब करते हैं, लेकिन जहाँ बात आती है बेस्ट therapies की, वहाँ पे हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे दो आइडियल कैटेगरीज में, that is physiotherapy and speech therapy. अब आप सोच रहे होगे दोनों therapies ही हैं तो कहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया? Paralysis के पेशेंट्स में जनरली प्रॉब्लम कहाँ आती है? चलने फिरने में, अपनी daily basic ADLs activities perform करने में, और दूसरा खाने पीने और बोलने में। अगर हम बात करें तो दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। जहाँ पे आपकी चलने फिरने की और एक्टिविटीज़ करने की बात आती है, वहाँ आपके हाथ पैरों की मूवमेंट की बात आती है, लेकिन जहाँ आपके बोलने की बात आती है और खाने पीने की बात आती है, वहाँ it all comes under speech therapy. अब हम इन दोनों कैटेगरीज को, दोनों therapies को अलग-अलग समझेंगे। पहले अगर हम बात करते हैं speech therapy की, paralysis में यानी लकवे में सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट देखने को मिलता है वो हमारे बोलने पे दिखता है। हम ढंग से अपने वर्ड्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते, हम अपने वर्ड्स को कैटेगराइज नहीं कर पाते। जो हमें वर्ड्स बोलने होते हैं वो एट टाइम्स बहुत लंबे खिंच जाते हैं। जैसे आपको किसी का नाम लेना है, हम आइडियली नाम कैसे लिखते हैं, लाइक सपोज, अ, मुझे बोलना है ऋषभ, मैंने बोल दिया ऋषभ, लेकिन paralysis के पेशेंट्स में वो ऋषभ मतलब वर्ड्स बहुत ज़्यादा एक्सटेंड हो जाते हैं। तो यहाँ पे रोल आता है हमारे स्पीच थेरेपिस्ट का। Speech therapist plays a very ideal and a very important role, क्योंकि आप जो वर्ड्स ढंग से नहीं बोल पा रहे हो, जो प्रोनाउंसिएशन आप कहीं ना कहीं खो चुके हो, उन वर्ड्स को ढंग से प्रोनाउंस करवाने में हेल्प करते हैं हमारे स्पीच थेरेपिस्ट। बहुत सारी अलग-अलग कैटेगरीज होती है जो आइडियली सम अप करके एक साथ हमारे स्पीच थेरेपिस्ट बताते हैं कैसे आपको खाना खाना है, कौन-कौन से वर्ड्स आपको आइडेंटिकली रिपीट करने हैं। अब हम इसे एक एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे। लाइक सपोज हम जब भी सिंगिंग सीखते हैं तो सिंगिंग सीखने से पहले कुछ ऐसे स्वर होते हैं पर्टिकुलरली जो हमें बार-बार रिपीट करने होते हैं, मतलब एक सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स होता है जो हमें बार-बार बोलने होते हैं और वहीं से हमें एक रिजल्ट मिलता है, that is singing. तो वहीं अगर हम स्पीच थेरेपिस्ट की बात करें तो कुछ ऐसे आइडेंटिकल वर्ड्स होते हैं जो वो आपको बार-बार बुलवाते हैं। आ आ ई ई यू हम सभी को पता है। तो ये कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं like suppose vowel and consonants. तो ये जो वर्ड्स हैं इनको बार-बार बुलवाना, अगर आप इन्हीं वर्ड्स को बार-बार बोल के अपनी स्पीच को इन्हेंस करोगे तो अल्टीमेटली एक दिन आप अच्छे से बोलना सीख जाओगे। तो यही रोल प्ले करते हैं हमारे स्पीच थेरेपिस्ट। आपको कैसे बोलना है, कैसे आपको अपना निवाला अपने टंग पे रखना है और आप कैसे मूवमेंट करनी है, कैसे च्यू करना है, ये सब आपको स्पीच थेरेपिस्ट सिखाते हैं। बेसिकली इसके अलावा और जो चीज़ें होती हैं वो आपकी मोडालिटीज़ का रोल प्ले होता है। आपकी मोडालिटीज़ होती है डिफरेंट जो आपको कुछ स्टिमुलेशन सेंसेशंस प्रोवाइड करते हैं, जिससे जो आपकी मसल्स रिलैक्स्ड है।
आप बोल नहीं पा रहे हो तो बोल क्यों नहीं पा रहे हो? क्योंकि आपकी थ्रोट, आपकी ये जो मसल्स हैं, जो आपकी माउथ की मसल्स हैं, वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड हो चुकी हैं। तो उनको वापस से, उनकी मूवमेंट में वापस लेके आना, उनके स्टिमुलेशंस वापस से लेके आना, ये रोल प्ले करता है speech therapist. I hope speech therapist कैसे इंपॉर्टेंट है, कैसे आपकी पर्टिकुलर चूइंग मूवमेंट, स्वेलोइंग या फिर आपके बोलने के तरीके को कैसे इन्हेंस करते हैं, ये आपको समझ आया होगा। Now here comes physiotherapist. अब जनरली आपने सुना होगा जब भी हम बात करते हैं paralysis के recovery के लिए, स्ट्रोक के रिहैबिलिटेशन प्रोग्राम के लिए, तो एक वर्ड आपने बहुत बहुत बार सुना होगा, that is physiotherapist. Consult a physiotherapist. तो Physiotherapist का मेन इंपॉर्टेंट गोल यही है कि कैसे हम जो paralysis के पेशेंट्स अपनी एडीएल एक्टिविटीज़ परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, इसके अलावा कैसे उन्हें बेड पे टर्निंग्स लेनी है, क्योंकि paralysis के पेशेंट्स बेड रिटर्न पेशेंट्स होते हैं, वो जिस मूवमेंट में लेटे हुए हैं वो पूरे दिन एक ही पोस्चर में लेटे हुए होते हैं, उसकी वजह से बहुत सारी और फर्दर इंजरीज उन्हें एडअप हो जाती हैं, जैसे कि आपके बेड सोर्स हो जाते हैं, प्रेशर सोर्स हो जाते हैं। तो वहाँ पे भी Physiotherapist एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले करते हैं, क्योंकि उन्हें पोजीशनिंग सिखानी होती है। Physiotherapist आते हैं, आपको आपको कंसल्टेशन प्रोवाइड करते हैं, तो वो आपको एक चीज़ बताते होंगे कि पेशेंट की टर्निंग्स का ध्यान रखना है। ये यूजुअली हम अपने recovery प्रोसेस में भूल जाते हैं, क्योंकि आइडियली पेशेंट एक स्टैटिक पोजीशन में लेटा हुआ है तो वो सुबह से शाम तक एक ही पोजीशन में लेटा हुआ होता है, जिसका इम्पैक्ट कहाँ दिखता है, उसकी बैक पे। Paralysis पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा जख्म हो जाता है उनकी बैक पे, क्योंकि हमारी बैक मसल्स हमारे बेड पे बार बार कंप्रेस होती रहती हैं और वो एक ही जगह होती है जो बार बार हमारे बेड पे प्रेशराइज होती रहती है, उसकी वजह से वहाँ पे प्रेशर सोर्स बनने स्टार्ट हो जाते हैं, जख्म बनने स्टार्ट हो जाते हैं। ऑलरेडी paralysis के पेशेंट्स अपनी एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर पाते और क्योंकि प्रेशर सोर्स होने के बाद वहाँ पे उन्हें इन्फ्लामेशन होना स्टार्ट हो जाता है, इंजरी होनी स्टार्ट हो जाती है, इचिंग होती है, उन्हें बार बार वहाँ पे रब करने का मन करता है, खुजाने का मन करता है और एट टाइम्स वहाँ से ब्लीडिंग भी होना स्टार्ट हो जाती है। अब आप खुद रिलेट करो, paralysis के पेशेंट पूरे टाइम लेटे हुए हैं, साथ में अपनी एक्टिविटीज़ नहीं परफॉर्म कर पा रहे हैं, कोई मूवमेंट परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, उठ नहीं पा रहे हैं अपनी जगह से, और उसके साथ साथ उन्हें एक इंजरी भी हो गई है, that is pressure source. तो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन हो जाती है, पेशेंट्स बहुत ज़्यादा फ्रम्पी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा इरिटेटेड हो जाते हैं इस चीज़ से, क्योंकि paralysis के पेशेंट्स को डीप इनसाइड पता होता है कि वो अपनी एक्टिविटीज़ अब अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। ये अपने दिमाग में एक कांस्टेंट थॉट उनका हो जाता है कि मुझे paralysis हो गया है, अब मैं अपनी कोई एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर पाऊंगा। तो सबसे पहले आपको अपने दिमाग से यही निकालना है कि paralysis कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है। आप अगर recovery चाहते हो तो आपको इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। आपके थेरेपिस्ट आपके पास आते हैं और आप बहुत बार एक्सरसाइजेस परफॉर्म करवाने से मना कर देते हो, तो ये बहुत अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आप खुद से एक्टिवली एक्सरसाइज परफॉर्म नहीं कर पाते हो। तो यहाँ पे आता है रोल Physiotherapist का। Physiotherapist passively assisted movement perform करवाते हैं। जो मूवमेंट्स आप खुद से परफॉर्म नहीं कर पा रहे हो वो आपके थेरेपिस्ट आपको पैसिवली मूवमेंट्स करवाते हैं।
तो इसी वजह से कहा जाता है do consult a physiotherapist, क्योंकि जितनी भी आपकी फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइजेज होती हैं, मोबिलिटी एक्सरसाइजेज होती हैं, या फिर आपका रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम होता है, या फिर आपका गेट पैटर्न होता है जो आप चल नहीं पाते। हम जब भी paralysis पेशेंट्स को इनिशियली चलवाते हैं तो वो अपना पंजा पूरी तरीके से ज़मीन पर नहीं रख पाते, या फिर अगर समहाउ कुछ अगर उनकी recovery बहुत अच्छी हो चुकी होती है या फिर कुछ ग्रेजुअल हो चुका होता है तो वो एक पैर अगर यहाँ रखेंगे तो दूसरा पैर वहाँ रखेंगे। तो इसे हम कहते हैं गेट पैटर्न में चेंजेस आना, गेट पैटर्न में डिस्ट्रक्शन आना। तो यही काम होता है Physiotherapist का। आइडियली उन्हें कैसे आइडियल वॉक देनी है, उन्हें कौन-कौन से एक्सरसाइजेस परफॉर्म करनी है, कौन से उन्हें पोस्चर्स लेने हैं। पोस्चर्स इन द सेंस हम बैठे हैं, हम एक ही जगह पे बैठे हैं। अब paralysis पेशेंट्स में इतनी ज़्यादा पेशेंस नहीं होती है कि वो एक कंसिस्टेंट पोजीशन में बैठे रहें, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है आपके पिलो प्लेसमेंट करने। Like suppose I am sitting here, अभी मैं यहाँ पे बैठी हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, I am sitting straight, लेकिन जो paralysis के पेशेंट है वो या तो इधर गिरेंगे या फिर इधर गिरेंगे या फिर एट टाइम्स वो आगे की तरफ भी झुक जाते हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है कि साथ में पिलो प्लेसमेंट होनी चाहिए, दोनों साइड्स में भी, बैक में भी, और आगे भी कुछ ऐसा स्टूल या फिर चेयर टाइप या फिर टेबल रखा होना चाहिए जिससे पेशेंट आगे की तरफ ड्रूप ना हो। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं आपके Physiotherapist. एल्स इसके साथ साथ आपको कौन सी एक्सरसाइजेस परफॉर्म करनी है, कितने रेपिटेशंस परफॉर्म करना है और कौन सी पर्टिकुलर एक्सरसाइजेस परफॉर्म नहीं करनी। क्योंकि जहाँ बात आती है हाथ पैरों की मूवमेंट की, वहाँ पेशेंट सोचते हैं हम कोई भी मूवमेंट परफॉर्म कर लें हमारी एनर्जी तो वापस आएगी, लेकिन ऐसा गलत हो जाता है क्योंकि पर्टिकुलर मूवमेंट्स परफॉर्म करने होते हैं जिससे आपकी recovery बहुत जल्दी इन्हेंस हो। I hope आपको video में सब कुछ समझ आया होगा कौन कौन सी पर्टिकुलर चीज़ें हैं जो एक स्पीच थेरेपिस्ट, अ, कन्फ्रंट करते हैं और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो एक Physiotherapist अपने recovery में कन्फ्रंट करते हैं। तो ये video बनाने का मेरा यही मोटिव था कि ऐसी कौन सी टू इंपॉर्टेंट therapies हैं जो paralysis के पेशेंट्स को recovery देने में बहुत जल्दी हेल्प करती है और उनका recovery प्रोसेस बहुत जल्दी इन्हेंस होता है। I do agree कि recovery बहुत ग्रेजुअल है, लेकिन आपकी recovery अच्छी हो, स्मूथ हो और बिना किसी प्रॉब्लम के हो, ये ध्यान रखते हैं आपके speech therapist and physiotherapist. I hope video में सब कुछ समझ आया होगा। अगर video के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी है या फिर आप कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो या फिर आप बहुत टाइम से एक्सरसाइजेस परफॉर्म कर रहे हो लेकिन आपको कोई recovery नहीं मिल रही है, तो do contact sriaas। हमारे डॉक्टर्स, हमारे थेरेपिस्ट आपको बेस्ट एक्सरसाइजेस बताएंगे, बेस्ट मेडिकेशंस बताएंगे और कौन-कौन सी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, क्या-क्या प्रिकॉशंस आपको लेने हैं, क्या-क्या प्रिवेंटिव मेजर्स आपको ऐड करने हैं अपने रूटीन में, वो सब भी अच्छे से बताएंगे। Thank you so much.